तो ये भगवान आपकी इच्छा पूर्ती भी करने में मदद करते हैं और आपका मंगल भी हो तो नश्वरी इच्छा करोगे तो उसमें मदद तो करेंगे लेकिन आपका मंगल भी इस भाव से फिर वो नश्वरी इच्छा में कितनी मदद कब करें ना कले तो अच्छा है उनकी मोज है जितना आप उनके वरोसे और उनके महराज जिसमें महरा बला हो महरा मंगल ये सोच के इच्छा करोगे तो फिर मंगल का इसा लेकिन ये होना चाहिए और तीवरता से लगोगे तो फिर वो ही होगा फिर करम के अनुसार में तीफल इसलिए भगवत आश्रीत होकर करम भगवत आश्रीत होकर संभाव भगवत आश्रीत होकर चिंतम करने से जल्दी भगवत प्राक्ति हो जाता है हम वास्तना आश्रीत होकर हमकार आश्रीत होकर मान्यता आश्रीत होकर करते हैं तो रास्ता लंबा हो जाता है कि खाना तो तोल के खाएंगे इतना हो जल्दी जगेंगे ये करेंगे तब कहीं मिलेंगे ये करेंगे तो राम सुगदास जी ने कहा कि हमने तो पहले ये बहुत कुछ करके देखा अब पता चला कि इतना सरल है शर्प्राथी बैठे रहते के जल्दी से जल्दी वगवट प्राती लोगों को कैसे हो जाए तो अभी पता चला है तो आप लोग उसका फाइदा हो था तो जो सत है चेतन है आनंद स्वरूप है मरने के बाद भी साथ ने छोड़ता है और ओभगवान राम जी को वसिष्ट महाराज बोलते कि वो परमेश्वर कहीं देश विशेश में या फालानी जगा है आएंगे अथ्वा में जाओंगा एदार ना छोड़ो वो सर्वदेश में सर्वकाल में और सब के आत्मरूप को कर बैठे उस परमेश्वर का ऐसे ऐसे उपास ना करो ऐसे चिंतन करो मैं भी आपको बताता हूं कि मैं यह से प्राणायम करो पि व्रभवान के चित्र के तरह बत्वा काश्क में एक टक देखो वो मखार का जब करो फिर छुपो जाओ फिर जब करो छुपो तो एक आगरता बढ़ेगी श्रद्धा एकागरता सत्चरित्रता ब्रम्चरियर श्रद्धा से आपका अंतकर रसिला हूगा एकागरता से अंताकर्मे बर्गवत स्वभाव का मलाएगा और संसारी सपरता है भी एकागरता से इच्छा पूर्थी की शक्ति भी आएगी लेकिन इसमें आसक्ति करोगे तो फस होगे एकागरता का फल आसक्ति हुई संसार में तो हिर्णा के शक्ति की एकागरता हुई और फिर मेराजा बनू ऐसा बनू तो कितने हजारो बरस बटका एकागरता में तो बल हो बस सफलता का लेकिन आना सक्ति जगत से तो खली एकागरता से भी काम नहीं होता सब्सक्ति है टो रसीला पाता टो रस Aletschaft आना इसे वह फिर आख़िन क्या जमीन लेली बिल्डर हो गए और दस करो रुपया मैंने में कमाने लगे फिर क्या छोड़के तो ही मरना है यहां सक्टी का प्लानिंग है ना यह करूं यह पाऊं ऐसा करूं मैं एक बैंक खोल दूं महां खा फिर गरीबों को कम पैसे में प्याज पर दूं बिचारया दि प्रिक है लेकर फिर क्या आपकी बैंक खुल गई आदिवासियों को गरीबों को तुम्हें सस्ते दाम पैसे टके पर पैसे दिये पांच टके पर दिये अच्छा है ठीक है मैं तो कहता हूं आप उनको नहीं बिना ब्याज की पैसे दो अच्छा है चलो शुब भाव है फिर आपका शरिर कब तक और बैंक कब तक इश्वर क्या है आप क्या है और जगत क्या है उसमें तो गुद्धी नहीं लड़ी ने है तो आप अपने पैर पर कवाडा मार रहें आप उसीबत को बुला रहें ऐसे वैसे संकल्प पर होगे तो इश्वर प्राप्ति का रास्ता आप से छूट जाएगा मौंखा मांखे ऐसे फिनके जाओगे कि फिर कभी रास्ते चलना मुश्किल हो जाएगा तो बोले अना सक्थी अना श्रिताह कर्म फर्लम कार्यम कर्म करो दिया इश्वर प्राप्ति का उद्देश मुख्या हो फिर सेवा तो अपन करते हैं और दूसरे को क्यों मना करेंगे लेकिन उद्देश इश्वर प्राप्ति का तो एक अलग्णता श्रद्धा अना सक्ति ब्रम्चरि अवसत चरित्रता ये पाँच सद्वों को अच्छी तरह से आत्म साथ करके थोड़ा सा ही बजन भगवत प्राप्ति का देगा दुखों से सदा के लिए छूट जाएगे अज्ञान मिट जाएगा और भगवान और आपके बीच की दूरी भी अट जाएगे एक अग्रता हुई श्रद्धा हुई और भगवान स्वपने में दिखे साकार होकर आए लेकिन आपके मन में आज सक्ती बनी रहे के मैं ऐसे रहूं ऐसा बनूं तो फिर भगवान क्या करें के ऐसे ही वर्दान दे देंगे जख मारो उसी में तुमारी इच्छबूर्ती का तो मात्मा लोग बहुत दूर का अनुबह करके बताते के अना सक्ती रहों साथ हजार वर्स तपस्या के रिर्णा कश्यपू इरन पूर्बना सोने का पूरी धर्ती पर अश्वरों इधर उगा तैल का मचा दिया फिर आखिर क्या रावन ने तपस्या के यह क्या लंका बन गए लेकिन आसक्ती रहे बाहर से अंदर सुख भरना यह आसक्ती बाहर पी चीजों की औशद की नहीं उप्योग करके अंतर आत्मा के आनंद को प्रगट करना ही आना सकती तो रावन को उस अपनी पत्नी थी लंका में कितनी होगी नाचने काने वाली लेकिन जगत में सुख लेने की आसक्ती आखर सीता माता तक बुरी नजर से अथ्वा अपराद वृत्ती से उनको उठा के लिए आना को आखर तो कुछ नहीं हर बारा मैंने दे लिए अचला असक्तीका फल दिखारे और हर राम नुमी को भगवान प्रगट होगते हैं अनासक्त प्रुरी सेता है तो भगवान राम ए अनासक्ति का प्रत्यक्ष धर्म का विक्र है और रावर आसक्ति का है तो यासक्ति वाले को दे दे आसलाई और अनासक्ति वाले को बैप्रगट गुपाला दीन दयाला कौशल्या ही तकार अनासक्ति तुष्षद्धा एकागरता ब्रह्मचरिया अनासक्ति सचरिद्रता ये पाँच सद्वम और भगवान के स्वभाव का सत्सम सुनले ये विश्वर प्राप्ति ऐसी